नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। क्या sainik school का फॉर्म आ गया? क्या sainik school का फॉर्म नहीं आया? ये पेरेंट्स बहुत परेशान हैं और बच्चे भी हमसे पूछ रहे हैं, बहुत सारे मैसेज भी आ रहे हैं, क्योंकि पेरेंट्स कहीं ना कहीं बड़े स्पेसिफिक होते हैं कि हमें बच्चों को sainik school में डालना है और बच्चे काफ़ी लंबे समय से sainik school की प्रिपरेशन भी कर रहे हैं। ओके, तो जो चिंता वाली बात है वो कहीं ना कहीं वाजिब भी है, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आपको ये चेक करना है कि sainik school के फॉर्म्स आए हैं या नहीं आए, तो ये बहुत सिंपल है। आपको किसी के ऊपर रिलाई होने की ज़रूरत नहीं है। खुद से आप गूगल में जाएं और sainik school सर्च करें तो इस तरीके की वेबसाइट्स आपको देखने को मिल जाएगी। एक तो है exams dot N T A dot A C dot in, website को याद करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप गूगल में sainik school लिखेंगे सारी वेबसाइट्स जो हैं ऑफिशियल वो सारी खुल जाएंगी। और दूसरी एक और है A I double S double E dot N T A dot N I C dot in. किसी भी वेबसाइट में आप जाएं तो यहीं पर नोटिस आ जाता है। कोई भी लेटेस्ट एग्जामिनेशन जैसे ही sainik school का आएगा तो यहाँ पर नोटिस आ जाएगा, ठीक है। बस मैं चाहता हूँ कि आप डेली बेसिस में ये सारी वेबसाइट्स गो थ्रू करें। आप देखेंगे कि जो भी इसमें नोटिफिकेशंस आए हैं वो, वो, वो लास्ट ईयर के sainik school से रिलेटेड सारे नोटिफिकेशंस हैं। ओके, कोई इसमें अभी जो लेटेस्ट sainik school होने वाला है 2025 का, उसके रिलेटेड यहाँ पर कोई नोटिफिकेशन नहीं दिया है। इसका मतलब sainik school के फॉर्म अभी नहीं आए हैं, ठीक है। चिंता वाली बात नहीं है। sainik school के फॉर्म जैसे आएंगे हम एक वीडियो भी बनाएंगे। आप हमारा यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ के थ्रू भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कि पेरेंट्स खुद से जागरूक रहें और कहीं ना कहीं गूगल में sainik school सर्च करें, वेबसाइट को डेली बेसिस में गो थ्रू करें। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है, sainik school का फॉर्म आएगा तो एक महीने का समय मिलेगा, आप आराम से उसका एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप हमसे भी गाइडेंस ले सकते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि sainik school के फॉर्म को भरते वक्त किन बातों का ध्यान रखना है, sainik school के फॉर्म को भरते वक्त कौन-कौन से डिजिटल डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आप वो पुराने वीडियोस भी देख सकते हैं या उसके ऊपर भी हम एक डिटेल्ड वीडियो ज़रूर लाएंगे, ठीक है। होता क्या है बेसिकली, आपकी फ़ोटोग्राफ्स, बच्चे के सिग्नेचर, वो सभी चीज़ें अपलोड होती हैं, उसके, उसके डॉक्यूमेंट्स अपलोड होते हैं, तो उसका एक फिक्स्ड रेजोल्यूशन होना चाहिए, एक फिक्स्ड साइज़ होना चाहिए। वो अपलोड करने में कहीं ना कहीं पेरेंट्स को प्रॉब्लम होती है और फिर डिजिटली आपने पेमेंट भी करना पड़ता है, तो वहाँ पर पेरेंट्स कहीं ना कहीं अटकते हैं। ओके, तो वहाँ पर हम ज़रूर आपकी हेल्प करेंगे। तो मैं चाहूँगा कि आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि बच्चे के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो पूरे हैं या नहीं हैं आपके पास। ओके, बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट चाहिए, बच्चे का डोमिसाइल चाहिए, ये आप देखें कि आपके पास है या नहीं है। ओके, ये इंपॉर्टेंट है। आधार कार्ड बच्चे का अपलोड करना पड़ता है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स इंपॉर्टेंट है। इसकी, इसका डिजिटल फॉर्म आपके पास होना चाहिए कहीं ना कहीं। ओके, इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो हम ज़रूर बनाएंगे। तो कैसे आपको फॉर्म चेक करना है वो तो आपने देख ही लिया है, और इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो हम लाएंगे कि आप किस तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म्स को भर सकते हैं। ओके, सो I hope कि आपको आज का वीडियो इन्फॉर्मेशन लगा होगा। ओके, और हमारे यूट्यूब चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, और जैसे ही sainik school के फॉर्म्स आएंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा या हमारे एंड से आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। That's all for today, bye bye, see you soon, all the best.